श्री गनेशा ये नमाहा, नमस्कार दोस्तो दोस्तो, चंद्रमा हमारे देनिक राशी फल में काफी महत्व रखते है धाई दिन में चंद्रमा अपना स्थान बदल देते है उस हिसाब से हम पर चंद्रमा का अच्छा या बुरा प्रभाव दिखता रहता है और उसी तरह से हमारा दिन भी गुजरता है तो चलिए देखते हैं इस दिन चंद्रमा आपकी कुण्डली में चौथे भाव में रहेंगे जी हां, चौथे भाव में चंद्रमा का होना अच्छा नहीं होता तो इस दिन आपको थोड़ा साउधान रहना जरूरी होगा इस समय में कुछ मामलों में साउधानी बरतनाज जरूरी रहेगा, किसी तरह के लापरवाही आपको इस समय में महेंगी पढ़ सकती है, इस दिन आपको सिर्दर्द की शिकायत रह सकती है, आप मानसी कुरूप से थोड़े परिशान दिख सकते है, इस समय में चंद्रमा आपक मस्तिश को प्रभावित करेगा और चंद्रमा की स्थिती अच्छी नहीं है आपके कामों में रुकावटे आएगी लेकिन समय बहुत बुरा भी नहीं होगा बस थोड़ा सावधानी और समझदारी से काम लेना होगा सावधानी बरतनी जरूरे रहेगी नहीं तो आप किसी गल बिजनेस से जुड़ी किसी तरह की समस्या आज आज आपको थोड़ा परेशान कर सकती है लेकिन कोई बड़ी कठेनाई का सामना नहीं करना पड़ेगा इस समय में आपके नोकरी के क्षेतर में आपके काम का प्रेशर आप पर ज्यादा रहेगा लेकिन आपके काम की प्रश आपको मुनाफ़ा हो सकता है इस समय में अगर आप कोई नया वाहन खरिदना चाहते है या फिर कोई बड़ी वस्तू लेना चाहते है तो समय इन प्रकार से इन चीजों के लिए ठीक टाक रहेगा अच्छा तो नहीं कह सकते इस समय में आपके भोतिक सुकों में रुद्धी हो आप पढ़ाई में पूरी तरीके से concentrate नहीं कर पाओगे आपके मन में इस दिन कई प्रकार के विचार आ सकते है आपका ध्यान बाहरी दुनिया में ज्यादा रहेगा और फिर पढ़ाई करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है लेकिन ठान ले निश्चे कर ले तो आप कोई भी चीज कर सकते हो और आज आप जितने भी विद्या ग्रहन करोगे वो आपके काम जरूर आएगी ये एक खास बात रहेगी आपकी married life इस समय में बहुत अच्छे रहेगी एक दुसरे को समझने में आसानी होगी partners एक दुसरे को बहुत अच्छे तरे से समझ लेंगे married life enjoy करने क में अनुकुल है अगर love life की बात करते हैं तो love life के लिए भी आज का दिन आनन से बरा रहेगा romance से बरा रहेगा काफी शुब रहेगा partners की बीच अच्छा तालमेल रहेगा love life के लिए भी हर प्रकार से दिन अनुकुल ही है आज आपकी सेहत भी ठीक ठाक रहेगी physically आप काफी fit परिशान कर सकती है बाकी स्वास्ते से जुड़ी कोई समस्या नहीं रहेगी पूरानी परिशानियों में भी आपको आराम मिल सकता है आज एक बात का ध्यान ज़रूर रखे चंदर के चोते घर में होने से आपको चिड़ चिड़ाहट होगी चोटी चोटी वज़े से आप जगड़े भी कर सकते हो तो इस दिन इस तरह की बाते दिखाई देती है तो आपको शान्ती बनाये रखनी है ताकि मामला वही खतम हो जाए और इस दिन किसी औरों के जगड़ों से भी आपको दूर ही रहना चाहिए इस दिन आपके लिए माथे पर चंदन का टिका या केसर का टिका लगाना बहुत अच्छा रहेगा अगर आप मंदिर जाते हैं तो एक रुपए का सिक्का मंदिर के मुख्य गुलक में जरूर डाले और आपके अच्छे के लिए भगवान से प्रार्थना जरूर करें इस दिन आपके लिए सफेद रंका इस्तेमाल करना बहुत दोस्तो ये राशीफल चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशीफल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशीफल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया नमस्कार दोस्तो व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गय है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते हैं दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी ब और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस थान पर रखें अगर कोई विवस्था उनकी लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखें साप सुत्रा रखे जूते चप्पलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चप के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चप के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इस वज़े से घर के चछत को पूरी तरे से साप लग दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजू इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंती बहार निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसान के लिए बनाती है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरकी ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्षमी जी का प झाल झाल